हेलो फ्रेंज कैसे हैं आप सब तो आज मैं आप सभी किसां सेर केने जारी हूं अश्टेट रिस्टाइल चिकन चिली के रेस्पी जब इस तरह से आप चिकन चिली घर पे बना आओगे तो बाहर का खाना भूल जाओगे क्योंकि यह बहुत ही टेश्टी बनती है और इसे बनाना भी बहुत आसान है तो वीडियो के लाश्टिक वाच किजिएगा अगर आज की रेस्पी आपको पसाइंद आए तो वीडियो के लाइक सेर जरू से कर दीजिएगा तो चलिए इसे बनाना सुरू करते हैं तो चीकन चीली बनानी के लिए हम यहाँ पर 500 ग्राम पोलनेश चीकन ले लिये हैं और इसके मैंने इस तरह से छोटे छोटे पीसस कट कर लिया है इस अच्छे से धुल लिया है मैंने और इसमें का सारा पानी हमने निकाल लिया है अब इसमें हम डाल देंगे एक छोटा चमच अद्रक लेसन का पेश्ट और साथ ही में इसमें हम डालेंगे आधा छोटा चमच काली मिश का पौडर एक छोटा चमच इसमें हम लालमेच पॉडर डालेंगे तुमेरेच पॉडर आप अपने हिसाब से कम यह ज़्यादा कर सकते हैं एक छोटा चमच इसमें हम वीनेगा डालेंगे और टेस्ट कोकरी नमक डाल देंगे और यहाँ पर मैं एक आंडर ले रही हूँ, इसे हम तोरकेस में डाल देंगे अब इसमें बैननी के लिए डालेंगे 2 चमच मैदा और इसे किरिस्वी बनानी के लिए इसमें हम डालेंगे 3 चमच कॉनफलोर आप इसके जगा अरोर पौडर भी डाल सकते हैं आप इसमें हम थाए टालेंगे तो फूड लिए टालने टोर अप्सणल है आपको पसंद होते हैं या फीर इसके बिगार भी अपमेना सकते हैं अब यससारे चिज होगा हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है तो यहां से ही अच्छे से अच्छे से मिक्स करेंगे तो लिजे इसे अच्छे से mix कर लिया है मैंने आप देख सकते हैं अब इसे हम marination के लिए आधे घंटे के लिए फिरीज में रख देंगे अगर आपके पाश टाइम हो तो आप इसे एक घंटे के लिए भी रख सकते हैं अब next step में हम यहाँ पर लेंगे एक बाउल इसमें हम लेंगे चार चमच टमाइटो केचप साथी में लेंगे एक चमच ग्रीन चिली सॉस एक चमच इसमें हम लेंगे रेड चिली सॉस और दो चमच इसमें हम सोया सॉस लेंगे तो sauce यहाँ पर आप अपने हिसाब से थोर सा कम या ज़दा कर सकते हैं लेकिन जितना हमने sauce लिया है इसके लिए एकदम perfect है अब इसमें हम 2-3 चमच पाइन डालेंगे और इसे अच्छा से mix कर लेंगे तो यह हमारा chicken chili के लिए sauce बन के तियार हो गई है तो अभी इसे हम side रखेंगे अब यहाँ पर हम लेंगे एक दूसरा बाउल इसमें हम लेंगे एक चमच पाइन डालेंगे अब इसमें हम आधा कप के जितना पाइन डाल देंगे और इसे अच्छा से mix कर लेंगे तो लिज़े इसे भी अच्छे से mix कर लिया है मैंने अभी इसे भी हम side रखेंगे और यहाँ पर देखेंगे इसे मैंनेसर में रखे हुए आदा घंटा हो गया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके उपर कितना बढ़ियां से coating हो गई है तो अब इसे हम fry करेंगे तो इसे fry करने के लिए मैंने यहाँ पर तेल को गरम कर लिया है धियान देना है कि तेल यहाँ पर जादा गरम नहीं होना चाहिए तेल medium गरम होना चाहिए अब इसमें यह चिकन के पिसर्ष डालेंगे ताकि चीकन अंदर तक अच्छ से कूख हो सके तो बस इसी बात का ध्यान देना है कि गैस के फिलम हमेसे आपको low to medium रखना है और low to medium फिलम भी इसे आपको फ्राई करना है और यहाँ पर दिखिए इसे फ्राई करते हुए साथ आप मिने ठोग गया है और यह अच्छ से फ्राई हो गया है आप चाहे तो इसका एक पीस निकाल के चेक भी कर सकते हैं अब इसे हम निकाल लेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं यह कितने अच्छ से क्रिस्ट फ्राई होई है अभी आप इसे ऐसे भी खाएंगे ने यह बहुत ही टेश्टी लगती है और इसी तरह से बाकी का भी हम fry करके त्यार कर लेंगे fry के तरह टाइम बस आपको इसी बात का ध्यान देना है गैस का फिलेम हमें साब को low to medium रखना है और इसे आपको low to medium फिलेम पर ही fry करना है और यहाँ पर देखिए इसे भी मैंने अच्छे से fry कर लिया है तो आप इसे भी हम निकाल लेंगे और इसी तरह से जो बाकी का बचा हुए है उसे भी हम fry कर लेंगे तो निजी है हमने सारे chicken के pieces को मैंने इस तरह से fry कर लिया है मैं आपको पास से दिखाती हूँ यह बाहर से crisp है और अंदर से एकदम juicy है एकदम soft है तो बस हमें इसी तरह से चाहिए तो अब चलते हैं आगे की process की तरफ अब यहां पर देखिए जो कराही में extra तेल है उसे हम निकाल लेंगे और इसमें 2-3 चमच तेल रहने देंगे अब यहां पर देखिए तेल पहले से ही गरम था तो इसमें हम डाल देंगे 2 चोटा चमच बारी कटवी लहसन और साथी में डालेंगे एक चोटा चमच बारी कटवी अद्रक अब इसमें हलका से फराई कर लेंगे और साथी में 2-3 हरिमिर डाल देंगे जिसे मैंने इस तरह से slide में कट कर लिया है अब यह सारे जीजों को हमें 3 जाच पर फराई करना है जब इसमें इस तरह से हलका से गुलाबी कलर आजा है तब इसमें हम डाल देंगे एक प्याज जिसे इस तरह से कट करने के बाद इसके पंखोरियों को मैंने अलग कर लिया है साथी में इस तरह से कट करने के बाद इसके पंखोरियों को मैंने अलग कर लिया है तो लिज़े मैंने यहाँ पर सब्जियों का हलका सा सोटे कर लिया है अब इसमें यह तयार किया हुआ सॉस डाल देंगे अच्छे से mix कर लेंगे और यहां पर जो हई साटोरी में proportions लगी हुई थी तोसमें मैंने पाई डाल दिया है इसमें हम डाल देंगे इसे अच्छे से मिलाने के बाद अब इसमें ये conf Sammy work新 iceberg होल डाल देंगे तोससे डालने से पर लेना अब इसमें हम डाल देंगे, एक तो थाई छोटी चमच का ली मुर्च का पॉररबर, और थोड़ा से इसमें हम नमक दालेंगे, तो नमक यहाँ पर सीरफ साबजयों के लिए ही नमक होती है, अज़ा से मिला लेंगे, अब इसमें हम पानी आट करेंगे, तो यहाँ मैं थीरी का पिसस टाल देंगे और इसे अच्छा से मिक्स करते हुए आधे मिनट तक पका लेंगे इसे ज़्यादे इसे हमें नहीं पकाना है तो फ्रेंस अगर आज की रेश्पी आपको पसंद है तो पिलेज वीडियो को लाइक से जरू से कर दीजेगा और यहां पर दिखे चिकन को म देवे वाली चिकन चिली बन के तयार है यह देखे लग रहे है ना टैम्टिंग और यकीन मनी है खाने में तो बहुत ही टेस्टी है जब इस तर से आप चिकन चिली घर में बनाएंगे आप बाहर का खाना भूली जाएंगे यह बहुत ही टेस्टी बनी है फ्रेंस तो आप इसका फ्लेफम बन करतेंगे और चलिए इससे गर्म-गर्म सर्फ करते हैं तो लिजिए तयार है सूपर टेस्टी और डिलेसस एकदम एस्टेट इस्टाइल चिकन चिली तो इस चिकन चिली के रेस्पी को एक वर मेरे तरीके से जरूर बनाएं फ्रेंस ही आपको बहुत पसंद आएगी तो इसे एक वर आप जरूर बनेएगा तो उमीद है कि आज की रेस्पी आपको पसंद आई होगी रेस्पी पसंद देते वीडियो का लाइक करें अपना फैमिर फ्रेंस में भी सेयर करें और अभी तेक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हैं तो ऐसी नई और आसान सी रेस्पी देखने के लिए मैरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और सांथ में जो बेल आइकन है उसे भी एक बड़ आल पर क्लिक कर दें ताकि मेरे हर आने वाली नए वीडियो के नोटिफिकर्स आप तक पहुंचते रहे हैं तो आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं एक और नए रेस्पिक सांथ थाइंस पर वाचिंग